इस वीडियो में हम बात करेंगे आज की स्मैकडाउन के शो के बारे में। शो कैसा था, अच्छा था, बुरा था, और गोल्डबर्ग के बारे में, और कौन कौन से Matches देखने के लिए मिले, क्या क्या हुआ, तो हम सारा इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को देखना लास्ट तक, क्योंकि वीडियो बहुत ही बढ़िया होने वाला है। इस वीडियो में एम रखता हूँ सिर्फ पचास लाइक का, तो यार वीडियो में पचास लाइक कंप्लीट करा देना। सो अभी हम बात करते हैं स्मैकडाउन के शो के बारे में। सबसे पहले शो की शुरुआत होती है the Miz and John Morrison से। तो the Miz dirt sheet के बारे में बात करते हैं। तो डर्ट शीट ऐसा मतलब एक ऐड था जिसमें the Miz and John Morrison के सारा ही जितना पास्ट में उन्होंने किया वो सारा ही उनमें कवर हुआ है। क्या क्या उन्होंने पास्ट में किया, किस तरह से जॉन मॉरिसन का रिटर्न हुआ, तो मतलब वो एक तरह का ऐड ही था। तो सबसे पहले वो ऐड चालू करते हैं और वो लोगों को बताते हैं कि किस किस तरह से हमने क्या क्या किया लास्ट कुछ मंथ में। तो उसके बाद the Miz बोलते हैं अपने मैच के बारे में कि हमारा मैच है the new day के खिलाफ योगा स्मैकडाउन चैंपियनशिप के लिए इन सुपर शो डाउन। तो देखो इतना कहते उसके बाद थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है the new day का। कॉफी किंगस्टन आते हैं और वो माइक पकड़ते हैं, बोलते हैं कि जो एड वगैरह दिखाना लोगों को बंद करो और हमारा मैच है। जैसे कॉफी किंगस्टन कुछ आगे बोलने वाले थे उसके बाद थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है ऊसोस का। ऊसोस आते हैं और वो ज़्यादा कुछ तो नहीं करते हैं, वो अपने बारे में बता रहे होते हैं। फिर थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है Robert Roode and Dolph Ziggler का। तो जैसे ही थीम सॉन्ग प्ले होता है the Miz and John Morrison attack कर देते हैं न्यू डे की टीम पर। तो उसके बाद ऊसोस बचाने के लिए जाते हैं, लेकिन John Morrison and the Miz निकल जाते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू रिंग से बाहर। तो वहाँ पर हमें हमें एक मैच भी कंफर्म होता हुआ दिखाई दिया जो होना था इसी स्मैकडाउन में, वो था the Usos versus Dolph Ziggler and Robert Roode. अगर यार मैं मैच की बात करूँ तो मैच ठीक ठाक था, मतलब स्मैकडाउन में Matches हमें अच्छे ही देखने के लिए मिलते हैं जब से स्मैकडाउन फॉक्स नेटवर्क पर चला गया है। तो अगर मैं मैच के रिजल्ट की बात करूँ तो इस मैच का रिजल्ट कुछ इस तरह सा है। तो इस मैच में हमें जीते हुए दिखाई देते हैं the Usos. जब वो the Usos अपना फिनिशर मूव लगा देते हैं तो इस मैच में हमें जीते हुए दिखाई देते हैं the Usos. सो इस वाले मैच के बाद हमें एक मैच देखने के लिए मिलता है एलाइस वर्सेस सेजारो। सो यार अगर मैं मैच की बात करता हूँ यार ये मैच भी अच्छा था, तो एलाइस को सिंगल मैच मिल गया स्मैकडाउन में। अगर मैं मैच के रिजल्ट की बात करूँ तो इस मैच में हमें विनर देखने के लिए मिलते हैं एलाइस। हालांकि इस मैच में सैमी ज़ेन भी इंटरप्शन करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस मैच में हमें साफ साफ विनर देखने के लिए मिलते हैं एलाइस। इस वाले मैच के बाद हमें बैरन कॉर्बिन का एक प्रोमो सा देखने के लिए मिलता है। उस प्रोमो को देखकर ऐसा लगा कि बैरन कॉर्बिन को एक तरह का सदमा लग गया, जिस तरह से रोमन रेंस एंड ऊसोस ने लास्ट वीक उनकी बेइज्जती की। और वहाँ पर बैरन कॉर्बिन लोगों को कहते कि पहले तो मेरी बात सुनो, मैं क्या कहना चाहता हूँ कि रोमन रेंस कभी भी नहीं मुझे हरा सकते बिना ऊसोस से। बैरन कॉर्बिन काफ़ी देर तक बातें करते हैं कि मैं स्मैकडाउन का किंग हूँ और मैं ही जीतने वाला था रॉयल रंबल को।
तो देखो वो रोमन रेंस के बारे में कहते हैं कि मैं फिर से एक मैच चाहता हूँ रोमन रेंस से, और वो फैंस की ओर जाते हैं, वहाँ वहाँ पर फैंस की ओर से उन्हें बू मिलती है, फैंस भी बहुत ही ज़्यादा उन्हें खिंचाते हैं। और बैरन कॉर्बिन एक फैंस की ओर जाते हैं और वहाँ पर फैंस की आगे जाकर खड़े हो जा, जाते हैं और वो जूस वगैरह पी रहे होते हैं, वही वाला जूस उनके सिर पर वो उछाल देते हैं। तो बताते कि इस तरह से मेरे साथ भी रोमन रेंस ने लास्ट मंथ किया था, इसी तरह से मेरे साथ बेइज्जती की थी। तो इतना कहते ही उसके बाद थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है रोमन रेंस का। रोमन रेंस डब्ल्यू डब्ल्यू की रिंग में आते हैं और वो काफ़ी देर तक बैरन कॉर्बिन पर अटैक करते हैं। तो रोमन रेंस ड्राइव बाय लगाते हैं बैरन कॉर्बिन को, मतलब काफ़ी देर तक वो एक दूसरे से फाइट करते हैं। तो बैरन कॉर्बिन वहाँ से निकल जाते हैं, फिर वो डब्ल्यू डब्ल्यू की रिंग में जाते हैं और रोमन रेंस कहते हैं कि हाँ भाई एक मैच और हो जाना चाहिए, और वो रोमन रेंस उन्हें चैलेंज कर देते हैं एक मैच के लिए। तो हमें शायद एक मैच देखने के लिए मिल सकता है, वो होगा सुपर शोडाउन में। तो उसके बाद बैरन कॉर्बिन ने जिस फैंस की बेइज्जती की थी वो रोमन रेंस वहाँ पर जाते हैं और उसी फैंस से मिलते हैं। फिर हमें जो सारा मैच वगैरह मतलब जो फाइट वगैरह होती है जो ख़त्म होती दिखाई देती है। इस मैच के बाद हमें एक गोल्डबर्ग का प्रोमो देखने के लिए मिला। हमने ऐसा एक्सपेक्ट किया था कि गोल्डबर्ग हमें डब्ल्यू डब्ल्यू की रिंग में देखने के लिए मिलेंगे, तो ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ। तो वो बैक स्टेज पर थे, वहाँ से उन्होंने बात की और गोल्डबर्ग से पूछा गया कि कई सारे रूमर्स आ रहे हैं कि गोल्डबर्ग का अपोनेंट कौन हो सकता है सुपर शोडाउन में। तो सबसे पहले तो गोल्डबर्ग बात करते हैं रॉयल रंबल के बारे में। मैं लास्ट वीक रॉयल रंबल को देख रहा था और वहाँ पर रिकोशे ने लो ब्लो लगा दिया ब्रॉक लेसनर को और ड्रू मैकेंटायर ने निकाल दिया रॉयल रंबल पेपर व्यू में ब्रॉक लेसनर को, और रिकोशे को भी मौका मिल गया यूनिवर्सल टाइटल के लिए और वो होगा मैच सुपर शो डाउन में। तो उसके बाद यहाँ पर फीएंड का भी एक हमें छोटा सा प्रोमो देखने के लिए मिलता है। फायर फ्लाई हाउस से एक वीडियो आने लग पड़ता है कि गोल्डबर्ग सोच रहे हैं कि मैं चैलेंज करूंगा the fiend को यूनिवर्सल टाइटल के लिए, मतलब आमने सामने एक दूसरे की वीडियो आने लग पड़ती है। फिर गोल्डबर्ग बात करते हैं कि हाँ भाई मैं तुमसे तुम्हारी यूनिवर्सल टाइटल ले लूँगा सुपर शो डाउन में और तुम ही होंगे अगले नेक्स्ट मेरे अपोनेंट। तो जहाँ से हमें साफ साफ पता चली गया कि हमें इन दोनों ही सुपरस्टार के बीच सुपर शोडाउन में एक मैच देखने के लिए मिलेगा योगा यूनिवर्सल टाइटल के लिए। अभी यार ये बताना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है कि कौन हमें इस मैच में जीता हुए दिखाई देगा। इस मैच के बाद हमें एक छोटा सा प्रोमो देखने के लिए मिलता है। रैनी जंग आती है डब्ल्यू डब्ल्यू की रिंग में और वो कॉल आउट करती है ब्रॉन स्ट्रोमन को। ब्रॉन स्ट्रोमन हमें आते हुए दिखाई देते हैं और रैनी जंग पूछते हैं कि आपको कैसा लग रहा है अभी आपके पास इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप है। तो तो सबसे पहले तो वो बात करते हैं कि ये चीज़ मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है क्योंकि फर्स्ट टाइम मैं मेरी एक अचीवमेंट है जो मैंने डब्ल्यू डब्ल्यू रिंग में की। ब्रॉन स्ट्रोमन बोलते हैं कि मैंने काफ़ी सारे डब्ल्यू डब्ल्यू की कंपनी में बड़ी बड़ी चीज़ें की हैं, लाइक मैंने ग्रेटेस्ट रॉयल रंबल को जीता और मैं रेसलमेनिया में टैग टीम चैंपियन भी बना आठ साल की लड़की के साथ।
और ब्रॉन स्ट्रोमन बोलते कि मैं कभी भी सिंगल चैंपियन नहीं बना, वो भी मैं आज बन चुका हूं जब मैंने लास्ट वीक शिंस्के नाकामुरा को हराया और मेरे पास आज इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन। आगे भी मैं सुपरस्टार के साथ टाइटल के लिए मैच रेसल करूंगा। फिर थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है शिंस्के नाकामुरा का और उनके साथ सैमी ज़ेन भी आते हैं। और ब्रॉन स्ट्रोमन पहले उन्हें सीधा एक मैच दे देते हैं, कहते हैं कि आओ रेसल करते हैं इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए जो होगा अभी। तो सैमी ज़ेन कहते हैं कि इसके बारे में हमने पहले सोचा था, तो अभी हम ये मैच रेसल नहीं करेंगे, तो हम इस मैच के बारे में बाद में सोचेंगे। तो उससे पीछे ब्रॉन स्ट्रोमन खड़े होते हैं, तो उससे पीछे होता क्या है, the revival आ जाते हैं और वो अटैक कर देती है ब्रॉन स्ट्रोमन पर। तो शिंस्के नाकामुरा एंड सैमी ज़ेन भी आ जाते हैं रिंग में और वो भी अटैक करने लग पड़ते हैं। तो जैसे शिंस्के नाकामुरा अपना फिनिशर मूव देने वाले होते हैं तो ब्रॉन स्ट्रोमन वहाँ पर खड़े हो जाते हैं और वो सभी को रिंग से बाहर निकाल देते हैं, बीच में रह जाते हैं सैमी ज़ेन। तो सैमी ज़ेन वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, ब्रॉन स्ट्रोमन भी भागते हैं उनके साथ साथ, लेकिन किसी न किसी तरह से रिवाइवल फिर से उन पर अटैक करने लग पड़ती है। और यहाँ पर इस वाले सेगमेंट में ज़्यादा अपर हैंड मिलता है शिंस्के नाकामुरा को। जब लास्ट में एंड पर जाकर शिंस्के नाकामुरा फिर से अपना फिनिशर मूव लगा देते हैं ब्रॉन स्ट्रोमन को। फिर ये सारा सेगमेंट वगैरह ख़त्म हो जाता है तो शिंस्के नाकामुरा की टीम वहाँ से चली जाती है। तो जो स्मैकडाउन का शो भी सारा ख़त्म हो जाता है। वैसे आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको कौन सा सबसे अच्छा मैच लगा। तो यार जैसा कि मैंने शुरुआत में भी कहा कि वीडियो में पचास लाइक कर देना, अगर कर देते हो तो बहुत ही बढ़िया चीज़ होगी। तो यार मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।